अब मैं आपको एक ऐसा उपाय बताता हूं जिससे कि कोई साधे सुधा पत्नी हो या पती हो उससे अपना प्यार निरंतर मिलता रहे या उसके जो भी प्यार में कमिया आ रही है उसको पाने के लिए उसे क्या उपाय करना चाहिए इसे आप ध्धान से सुनिए उस पत्नी को चाहिए कि वो पहले अपनी पवित्रता पे ध्यान दे और पवित्र हो के सुबय अस्तार पुया करके अपने इस देवता और अपने गुरों का ध्यान करके वो अपने घर के वातरों को सुद बराये और अपने पती का ध्यान करके उसके जीवन में सुख समरतिल आने के लिए शिरी गनेश की पुजा करें। गनेश एक मात्र ऐसे बिग्र मिनासक देवता हैं, जो कि आपके हर कार को अनकुल बना सकते हैं, सिद्ध कर सकते हैं। इसलिए उनका नाम ही गवरी गनेश हैं। और मैं इस बात को सिद्ध करता हूं कि जहां पे गनेश ही होते हैं, वहां पे गवरी और भरवान शिव और असन की तेवी उता अनायासी परगड़ होते हैं। तो उसे गनेश सिद्धी यंद्र का इस सहारा ले सकती है। और अपने घद्मया स्थावित करके उस यंद्र से अ अम गंगंगरपते नमया अम गंगंगरपते नमया अम गंगंगरपते नमया इस मंत्र का निरंतर जाप करती रहें और अपने पती का ध्यान अपने हिर्दय में करें और भगवान गनपती से प्रात्ना करें कि मेरे पती को मेरे अनुपर करके अब मेरा जो भी खोया हुआ उसी आप हमेसार के लिए कायम रखें, ओम गंगरतेन में, ओम गंगरतेन में, ओम गंगरतेन में.